सुप्रभात बच्चों, कक्षा छः के लिए संस्कृत विषय के अंतर्गत मैं आज प्रथम पाठ के साथ उपस्थित हूँ। चूँकि ये विषय आप लोगों के लिए नया है, इसलिए कुछ बातों को जान लेना सर्वप्रथम ज़रूरी है, फिर क्रम से मैं बताऊंगी। संस्कृत में हिंदी और की तरह दो लिंग नहीं बल्कि तीन लिंग होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। संस्कृत में हिंदी और अंग्रेजी की भांति ही पर्सन जो है पुरुष, वो तीन होते हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। और संस्कृत में एक और चीज़ ज़्यादा होती है, वो है वचन। हिंदी में दो ही पढ़ते हैं, एक वचन और बहुवचन, जबकि संस्कृत में तीन वचन होते हैं, एक वचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। संस्कृत में लिंग के आधार पर प्रत्येक शब्द के लिए, जैसे यह, यह के लिए भी तीनों लिंगों में अलग अलग रूप होता है, वह के लिए भी तीनों लिंगों में अलग अलग रूप होता है, क्या के लिए भी तीनों लिंगों में और तीनों वचनों में अलग अलग रूप होता है। जैसे पुल्लिंग में अगर यह का होता है एषः, तो स्त्रीलिंग में होता है एषा, और नपुंसक लिंग में होता है एतत्। ये तो एक वचनम में हो गया। द्विवचनम में एषः का हो जाता है एतौ, और एषा का हो जाता है एते, और एतत् को होता भी होता है एते। बहुवचन में एषः एतौ तो एते हो जाता है, स्त्रीलिंग में एषा एते एताः हो जाता है, और नपुंसक लिंग में एतत् एते एतानि हो जाता है। तो सर्वप्रथम पहला पाठ जो है वो पुल्लिंग शब्दों से संबंधित है। आप देखिए, एक तस्वीर है जो ग्लास की तस्वीर है, टम्बलर जिसमें हम पानी पीते हैं। वहाँ एक प्रश्न है, एसः कह, यह क्या? तो उसका जवाब है एसः चषकः, यह गिलास है। किम एसः बृहत्, क्या यह बड़ा है? न एसः लघु, नहीं यह बड़ा नहीं छोटा है। सह कह, एक दर्जी है जो मशीन के साथ बैठा है। प्रश्न है वह कौन? सह शौचिकः, वह दर्जी है। शौचिका मतलब दर्जी। शौचिकः किं करोति? करोति माने करना। दर्जी क्या करता है? किम सह खेलति, क्या वह खेलता है? न सह वस्त्रम सिव्यति, नहीं वह वस्त्र सिलता है। अब दो कुत्ते हैं, भौंक रहे हैं। एतौ कौ, ये दोनों कौन? एतौ सुनकौ स्तः, ये दोनों कुत्ते हैं। सुनकः माने एक कुत्ता, सुनको माने दो कुत्ता। कुत्ता के लिए संस्कृत में कुकुरा शब्द का भी इस्तेमाल होता है। एतौ सुनकौ स्तः, ये दोनों कुत्ते हैं। किम एतौ गर्जतः, क्या ये गरजते हैं? न एतौ उच्चैः बुक्कतः, नहीं ये जोर से भौंकते हैं।
अब अगला देखिए, एक किसान है जो दो बैलों के साथ है, खेत में हल जोत रहा है। तो बैलों के लिए जब सवाल है, तौ को, वे दोनों कौन? तो बलि वरदौस्तः वे दोनों बैल हैं। वृषभ माने भी बैल होता है और बलिवर्ध का अर्थ भी बैल होता है। किम तौ धावतः, क्या वे दौड़ रहे हैं? न तौ क्षेत्रम कर्षत, नहीं वे हल जोत रहे हैं, खेत जोत रहे हैं, वे दौड़ नहीं रहे हैं। तो ये देखो इसमें ऐसा मतलब यह, सह मतलब वह, ए तो मतलब ये दोनों, वे दोनों, ये दोनों, और तो मतलब वे दोनों। आ गया। कृषक कहते हैं किसान को, क्षेत्र कहा जाता है खेत को। इस वीडियो में इतना ही। इसको आप बार-बार सुने, फिर पढ़ें, और अगर कोई दिक्कत हो तो मुझसे सवाल कर सकते हैं आप seven nine zero three nine eight three eight one zero पे आप प्रश्न पूछ सकते हैं। धन्यवाद।